कि अट्थारा सो सत्तावन के स्वतंतुता संग्राम को दवाने में हाला कि अंग्रेजों ने सफलता पार रिखी फिर भी विद्रोह की आग कई जगासु लगती रहे कि मुस्लिम संप्रदाय का एक धार्मिक वर्ग जो वहाबी के नाम से विख्यात था अंग्रेजों का लगातार विरूत करता रहा इस आंदोलन का जूर उत्तर भारत में था पेशावर और पटना में इसके केंद्र थे वहाबियों का संगठन इतना मजबूत था कि सन 1830 में इन्होंने पेशावर पर अधिकार कर लिया था उधर दक्षन बंगाल में 24 बरगना नदिया और फरीदपुर में भी वहाबियों का अच्छा प्रभाव था वहाँ के किसान तीतों मिया के नित्रित्व में विद्रोह के लिए उठ खड़े हुए थे और अंग्रेजी राज समाप्थ होने की खोशना करती थे चारों और विद्रोह फड़ गया आफिर अंग्रेजों की सेना विद्रोहियों को दबाने के लिए आगए खुला संधश हुआ तीतु मिया मारे गए और 340 वहाबी पकड़े गए इस तरह वहाबी आंदोलन जो शुरू में धार्मिक रंग लिए हुए था अंग्रेज विरोधी हो गया और आजादी का समर्थ बंगया उधर सीमा प्रांथ के वहाबियों ने अंग्रेजों से 1858 और 1863 में दो वार्य धला ला आफिर दिसंबर 1863 में अंग्रेजी सेना ने मल्का के मजबूत पिले को जीत कर वहाबी आंदोलन पर भारी चोग की अंग्रेजों ने सीमा प्रांथ के वहाबियों को पकड़ कर उन पर मुकदमे चला इसन 1871 में एक वहाबी नेता अमीर खांपर मुकदमा चलाया गया वहाबियों ने पैरवी करने के लिए मशूर अंग्रेज वकील मिस्टर एनस्टी को खड़ा किया मिस्टर एनस्टी ने अंग्रेज होकर भी वहाबियों के पक्ष को बड़ी मस्बूती से अदालत में रखा उनकी दलीलों को वहाबियों ने उस्तक रूप में प्रकाशित कर दिया जिससे उनका अच्छा प्रचार हुआ जज ने मुकदमा तो खारिच कर दिया किन्तु अमीर हां को नहीं छोड़ा गया ये अंग्रेजों के काले कानूनों का एक नमूना था इस पर एक दिल मौका पाकर अबदुल्ला नामक एक वहाबी ने जज़ पर छुरे से हमला कर दिया बाद में इसके लिए अबदुल्ला को हासी हो गए उधर पटना में वहाबी आंदोलन की नेता थी मौलवी एहमदुल्ला इन पर प्रिटिश सरकार के खिलाफ योजना बनाने और सीमा प्रांद के विद्रोहियों की मदद करने का आरूप था मौलवी एहमदुल्ला पर फॉरण मुकदमा चलाया गया जूटे गवाहों के बयान लिये गए और मौत की सजा दी गए लेकिन बात में हाई कोट ने उस सजा को आजीवन कारावास में बदर दिया इस फैसले के तुरंत बाद मौलवी एहमदुल्ला को अंडमान भेज दिया गया और पटना में उनकी संपत्ति नीलाम कर दी गई इतिहासकार लिखते हैं कि अंडमान पहुँचकर भी मौलवी एहमदुल्ला इस आंदोलन को जीवित रखने का लगातार प्रयत्न करते रहे भारतिये स्वतंतुरता आंदोलन के इतिहास में पूका विद्रोव का अपना अलगी महत्व है सद्गुरु राम सिंग इस आंदोलन की नेता थे सद्गुरु राम सिंग का जन्म लुध्याना के भेणी गाउं में हुआ था वो कम उम्र में महराजा रंजीत सिंग की सेना में भरती हो गए थे किन्तु जब बाद में इस राज्य को अंग्रेजों ने अपने सामराज्य में मिला लिया तो चारों तरफ बेचैनी फैल गई सद्गुरु राम सिंग बहुत दुखी हुए उन्होंने सोचा कि अंग्रेजों के गुलामी से छुटकारा पाने का अब कोई रास्ता नहीं है इसलिए उन्होंने सब तरफ से ध्यान हटा कर भजन पूजन में मन लगा लिया सद्गुरु राम सिंग की भक्ती का इतना यश फैला कि भेणी एक तीर्थ स्थान बन गया अनेट लोग उनके शिश्य बन गए उन्होंने इस नए संप्रदाय का नाम रखा कूका या नामधारी संप्रदाय धीरे धीरे सद्गुरु राम सिंग के मन में विचार आया कि क्यों न ऐसे भक्तों का एक संगठन बनाया जाए जो अंग्रेजों के खिलाफ काम करे उन्हीं दिनों सद्गुरु राम सिंग की भेंट महराष्ट्य से आये संथ रामदास से हो देश की दिनों दिन बिगड़ती स्थिती, सूखा, अकाल, अंग्रेजों के जुल्म आधी विश्यों पर बात चीत हुई संथ रामदास ने कहा कि इन समस्यों का हल करने के लिए देश का आजाद होना जरूरी है सद्गुरु राम सिंग ने असहयोग की नीती अपनाई उन्होंने अपने शिश्यों से कहा अंग्रेजों की अदालतों में न जाओ, उनके विद्यालेओं में न पढ़ो जब अंग्रेजों को सद्गुरु राम सिंग की असहयोग नीती और उनकी अलग से चलने वाली डाक विवस्था के बारे में पता चला तो वो चौकन्ने हो गए सद्गुरु राम सिंग ने अपना काम गुप्त रीति से शुरू कर दिया ये तैह हुआ कि भीतर ही भीतर लोगों को अंग्रेजी राज के खुलाफ विद्रोग के लिए तयाब किया जाए पांच वर्षों तक गुप्त रूप से काम चलता रहा लेकिन एक दिन सद्गुरु के चेले यात्रा पर जा रहे थे कि एक शिश्य को कसाईयों ने खेल लिया उन्टी सीदी सुनाई और अपमानित दिया क्रोच से भरा हुआ वो शिश्य सद्गुरु के पास आ रहा जगड़े की बात बताई और बोला अब शांती से काम करना मिश्किल है आप अभी विद्रोग के लिए आदेश दें सद्गुरु ने शिश्यों को समझाया पर वो आपने से बाहर हुचुके थे वो मलेर कोटला के किले की ओर हथियार लेने के लिए दौग पड़े हथियार लेकर वो सब युद्ध के लिए निकल पड़े शिश्यों ने सद्गुरु की आग्या के बिना युद्ध छेड़ सद्गुरु इस स्थिती से बहुत दुखी हुए उन्होंने कहा मैं उनका समर्थन कैसे करें उधर से अंग्रेज से ना दई सभी शिश्यों गिरफ्तार कर लिए गया और उन्हें तोपों के मुँझ से बांध कर उड़ा दिया गया इन्हीं विद्रुहियों में एक शिश्य तेरा वर्ष का बालक था अंग्रेज अपसर ने उससे कहा अगर तुम कहड़ों कि सट्गुरु राम सिंग से थुमारा कोई संबद नहीं है तो माई तुमें चोड़ दूगा लेकिन अपने गुरु की बुराई सुनते ही उस बालक ने छपटकर अंग्रेज की दाड़ी पकड़ ली अंग्रेज अफसर और उसकी सिपाहियों ने दाड़ी छुड़ाने की बहुत कोशिश की पर सफल ना हुए अफसर ने गुस्ते में बालक का हाथ काटने का आदेश सिपाही ने पलक मारते ही बालक का हाथ काटकर अलग कर दिया और इसके बाद उन्होंने बालक के टुकड़े टुकड़े कर दिये लेकिन शिश्यों की सद्गुरु के प्रती भावना को देखकर अंग्रेज परेशान हो उठे उन्हें लगा कि एक तिन सद्गुरु राम सिंग एक बड़ी ताकत के रूप में सामने आ सकते हैं इसलिए उन्हें मलेर कोटला में विद्रू के आरोप में गिरफतार कर लिया गया हाला कि उससे उनका कोई संबन नहीं था सद्गुरु राम सिंग और उनके कुछ अनुयाईयों को रंगून फेश दिया गया जहां 14 वर्ष बाद उनका दिहान थो सद्गुरु राम सिंग देश की आजादी की लड़ाई में अपनी अमिट छाप छोड़ गया उधर बिहार के संथालों ने एक बार फिर आजादी का नारा बुलंद किया छोटा नाकपुक शित्र में संथालों ने इससे पहले भी सन 1855 में शोषण के विरुद्ध सशस्त्र क्रामती छेड़ दी थी उस समय संथालों के दो नेता सीदू और उसके भाई कालू ने 16 जुलाई 1856 को अंग्रेजों से पहली बार खुला युद्धि दिया था अंग्रेज पराजित हुए थे और वीर भूम और रानी गंज का बहुत सा क्षेत्र संथालों के कबजे में आ गया था फिर कलकत्ते की ओर बढ़ते हुए तीस हजार संथालों से अंग्रेजों के भिड़न थे इस लड़ाई में दस हजार संथाल मारे कर अंग्रेजों ने उन पर अपना आतंक जमा दिया सन 1871 में पुना संथाल विद्रो भड़का पर अंग्रेजों ने इसे दबा दिया विद्रोह तब तो गया पर बंद नहीं हुआ इसके बाद बिहार के राची और सिंग भूम जिलों के मुंदा आदिवासियों ने अंग्रेजों के शोशन और अत्याचार के खिलाफ फिर विद्रोह किया इस विद्रोह का नेता था एक यूवक मुंदा बिरसा बिरसा कुछ पढ़े लिखी थी उन्होंने उस समय के समाज और शासन की स्थिती देखकर ये महसूस किया कि न्याय पर आधारित भूमी विवस्था और शोशर से बचने के लिए लंबा संखर्ष करना होगा दूसरी और बिरसा ने आधिवासी समाज की जिस तरह सेवा थी उससे वो जल्दी ही लोकप्रिय हो गया बिरसा ने जहां आधिवासियों में व्याप्त अंध विश्वासों को दूर किया वहीं इसाई मिश्णरियों के फैलते प्रभाब को भी रोकने की कोशिश की उन्होंने किसानों को शोशन के खिलाफ चगाया आखर मुंडा बिरसा की लोकप्रियता और शोशन विरोधी कारियों को देखकर अंग्रेजों ने उन्हें गिरफतार करने की कोशिश की इस पर मुंडा आधिवासियों ने जहाद छिर दिया फिर भी अंग्रेजों ने बिरसा को एक राद गिरफतार कर ही लिया बिर्सा को दो साल की सजा दे कर हजारी बाग जेल में रखा दे जेल में वो हमेशा आधिवासियों के अधिकारों की रक्षा के लिए सोचते रहते दो साल बाद जब मुंडा बिर्सा जेल से छूटे तो उन्होंने चल खेद में एक सभागी प्राचीन मुंडा राज्य के एतिहासिक स्थलों और मंदिरों के दर्शनों की योजना और राजनैतिक चेतना जागरत करने की कारवाई शुरूपी इस पर अंग्रेश फिर उन्हें पकड़ने के लिए आये पर मुंडा बिर्सा कहां हाथ आने वाले थे वो आदिवासियों का संगठन कर उन्हें विद्रूह के लिए तैयार करने में चुट गए उन्होंने अपने गदिविद्यों का केंद्र डुम्बरी में बनाया जो चारों और से पहाड़ियों से खिरा है होली के अफसर पर आयोचित सभा में ब्रिटिश सरकार और महराने विक्टोरिया के पुतल जलाय गए इसके साथ ही बड़े पैमाने पर विद्रूह की योजना बनाई गई पुटिश अधिकारियों को हटा कर बिर्सा के नेत्रत्र में नए राज्य की स्थापना के तैयारी शुरू हो गई आखिर योजना के अनुसार सिंग भूम जिले के चक्रधरपुर रांची के खूटी कर्रा तोरपा तसार और बलिया में विद्रूह भड़क उठा अंग्रेज सेना तुरंत विद्रोहियों को दबाने के लिए सक्रिय हो उठी सेल रकाब की पहाड़ी पर जबर्दस्त युद्ध हुआ आदिवासी तीरों और पत्खरों से अंग्रेजों की गोलियों का मकाबला कर रहे थी चारों तरफ आतंग दमन और अत्याचार का वातावरण फैल गया भारी संख्या में आदिवासी मारे गया विद्रोह एक तम ठंडा कर दिया गया पर बिर्सा पकड में नहीं आ रहे थी अंग्रेजों ने उनकी गिरफतारी के लिए पुरसकार खोशित किया बिर्सा किसी तरह जंगलों में छिपते भटकते समय काट रहे थे कि एक दिन उनकी ही साथियों ने धन के लालच में उन्हें पकड़वा दिया जेल की गैद में बिर्सा का स्वास्थे बिकड़ गया और उनका देहान थो गया किन्तु आज भी वहां बिर्सा को देवताओं को समान पूजा जाता है कि अग्याद कर देवताओं को समान पूजा जाता है कि अन्हें हो लालच में पूजा जाता है कि अर आज इवता Chuck Wow तार, लगयाद? कि अी में कि पर